Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आपने मेरा subscribe bell animation तो देख ही लिया होगा। अगर आप भी मेरी तरह subscribe bell animation बहुत ही सरल तरीके से बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। तो फिर चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने काइनमास्टर ऐप को ओपन यहाँ से कर लेना है। काइनमास्टर ऐप को ओपन करने के बाद ये कुछ इस तरह ओपन होगी। यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट को यहाँ से चूज़ कर लेना है। न्यू प्रोजेक्ट के बाद यहाँ से अपने रेशियो को चुन लेना है, सिक्सटीन रेशियो नाइन को चुन लेना है। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा। उसके बाद हमें जो भी टेम्पलेट यूज करनी है उसे यहाँ गैलरी से चूज़ कर लेना है। चूज़ करने के बाद थोड़ा सा बैक आना, बैक आने के बाद यहाँ से हमें अपनी टेम्पलेट का वन पे कर लेना, ला के यहाँ से हमें अपना लोगो चूज़ कर लेना है गैलरी से। देखिए हम यहाँ से लोगो चूज़ करते हैं। लोगो चूज़ करने के बाद लोगो को छोटा कर लेना है। यहाँ से लोगो की जो लोगो है उसे खींच के जो ग्रीन वाली ग्रीन वाला टेम्पलेट है उसके बराबर पे हमें कर लेना है। यहाँ से देखिए, उसके बाद हमें अपने लोगो को छोटा करके जो वाइट वाली वाइट वाला जो टेम्पलेट है उस पर इस तरह सेट करना है कि हमारा ठीक से सेट हो जाए। उसे यहाँ से हम सेट कर लेते हैं। देखिए सेट करने के बाद उसके बाद आपको लोगों पे एनिमेशन देना है तो आपको इन एनिमेशन में जाना है। यहाँ से देखिए इन एनिमेशन के बाद आपको स्लाइड अप इसको चूज़ कर लेना है और यहाँ से टाइमिंग को वन ही रखना है। टाइमिंग को वन रखने के बाद यहाँ से आउट एनिमेशन पे आपको आ जाना है। उसके बाद आपके आपको यहाँ से स्लाइड स्लाइड डाउन को यहाँ से चूज़ कर लेना है। स्लाइड डाउन को चूज़ करने के बाद इसका भी टाइमिंग जो है वन ही रखना है। देखिए स्लाइड डाउन चूज़ करने को वन रखना है। उसके बाद उसके बाद आउट एनिमेशन यूज़ हो गया। उसके बाद आपको यहाँ से जो भी अपने चैनल का नेम है उसे यहाँ पे टाइप कर लेना है। जैसे मेरे चैनल का नाम है Shivashish Tech, तो मैं यहाँ से देखिए अपना जो नेम है उसे यहाँ से टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद मैं ओके पे यहाँ से देखिए क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद जो मेरा कलर है उसे मैं यहाँ से पहले चेंज करूँगा। तो पहले मैं टेम, टेम्पलेट के बराबर में अपने नेम नेम को ले आता हूँ। यहाँ से देखिए उसके बाद आपको अपने जो नेम है उसको लाके टेम्पलेट पे सेट कर लेना है। टेम्पलेट पे देखिए लाके हम सेट करते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको कलर पे जाना है। कलर में जैसे मैं ब्लैक यूज़ करूँगा तो मैं ब्लैक को चूज़ कर लेता हूँ। ब्लैक को चूज़ करने के बाद यहाँ से आपको फ़ॉन्ट को चूज़ करना है। तो जैसे कि देखिए मैं यहाँ से अपने फ़ॉन्ट को चूज़ कर लेता हूँ। जो भी आप फ़ॉन्ट यूज़ करना चाहें उसे आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको फ़ॉन्ट में आउट फ़ॉन्ट में जैसे आउटलाइन देनी है तो वो भी यहाँ से दे सकते हैं। इसे मैं इनेबल कर देता हूँ। इनेबल के बाद देखिए थोड़ा सा ये ज़्यादा डार्क हो रहा है, मैं इसे थोड़ा सा इसका कम करता हूँ। कम करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको स्लाइड शो पे स्लाइड शैडो पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए शैडो भी हमने दे दी है थोड़ी सी अपने फ़ॉन्ट पे। उसके बाद आपको इन एनिमेशन में आ जाना है। उसके बाद स्लाइड, स्लाइड अप इसे भी कर लेना है। टाइमिंग यहाँ भी वन ही रखनी है। उसके बाद आपको आउट एनिमेशन में आ जाना है। यहाँ पे स्लाइड डाउन करना है और टाइमिंग भी यहाँ से वन ही रखेंगे आप। उसके बाद यहाँ से देखिए हमारा लोगो, हमारा जो subscribe bell animation है वो लगभग यहाँ से कंप्लीट हो गया। देखिए मैं इसे प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद आपको इसे सेव करना है। तो सेव करने के लिए आपको जो एरो वाला, जो एरो दिया है ऊपर, उस पर आप यहाँ से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सेव एज वीडियो पर यहाँ से क्लिक करेंगे। यहाँ से आप रेशियो भी अपना चूज़ कर सकते हैं, किस रेशियो में आपको ये subscribe bell animation जो डाउनलोड करना है। तो देखिए मैं यहाँ से subscribe bell animation है वो यहाँ से अपना डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड करने के बाद मैं यहाँ से फिर से बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ से देखिए मेरा जो subscribe bell animation है वो मेरी गैलरी में यहाँ से सेव हो चुका है। अब मैं यहाँ से कट कर दूँगा। कट करने के बाद आपको अपनी गैलरी में जाके वहाँ से देख लेना है। अगर आप इस subscribe bell animation template को यूज़ करना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। video pasand aaye to channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट्स करें।